नमस्कार किसान भाइयों, malva ki kheti यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। किसान भाइयों, जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं, ये मैं अफीम की दूसरी सिंचाई कर रहा हूँ। जी हाँ किसान भाइयों, सबसे पहले जब इसकी बोवनी की थी, उसके बाद मैंने दो बार मिनी स्प्रिंकलर चलवा लिए थे और आज उनको खोल के थोड़ा सा इस अफीम में कुतरने के बाद क्लोरोपाइरीफास दस ग्रेनुअल्स की एक किलो मात्रा दस आरी में और सात किलो यूरिया और तीन किलो अमोनियम सल्फेट को मिक्स करके मैंने इसमें छिड़काव किया है ताकि जल्दी से थोड़ी पौधे की हाइट हो जाए तो इस पौधों की छनाई में आसानी हो। मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ कि क्लोरोपाइरीफास का आपने पहले भी उपयोग किया होगा, क्योंकि ज़मीन में भूमिगत कीट को समाप्त करने के लिए इससे अच्छी कोई दवा नहीं है। तो लिक्विड फॉर्म में भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यदि आप ग्रेनुअल्स करते हैं तो खाद के साथ मिलाकर खेत में एक समान छिड़काव कर दें। मुझे इस वर्ष बारह का पट्टा मिला है, चूँकि लाइसेंस मेरे पिताजी के नाम से है। उनके जो अफीम में मार्फिन की मात्रा आई थी, इस वर्ष थी, वो थी सात पॉइंट सात सौ पचास। चूँकि मुझे बारह का पट्टा मिला था, फिर भी मैंने दस आरी की बुआई की है और मैं आपको अफीम की शुरुआत से लेकर आखिरी अवस्था तक कैसे खेती करनी है, इसके बारे में अपने निजी अनुभव शेयर करूँगा। हमेशा मेरे इस खेत में अफीम में जो मार्फिन की मात्रा होती है, वो अच्छी बैठती है। सिर्फ गए साल मुझे छः आरी का अफीम का लाइसेंस मिला है, था, और हर वर्ष मुझे दस आरी से बारह आरी का लाइसेंस मिलता है, क्योंकि मार्फिन की जो मात्रा है वो अच्छी बैठती है। अफीम में मैं क्या क्या यूज़ करता हूँ और आपको क्या क्या यूज़ करना चाहिए। किसी क्षेत्र विशेष में यदि अफीम की पैदावार अच्छी हो रही है तो उसके मिट्टी के गुण अपनी मिट्टी में कैसे लाए, उसके लिए हमें क्या करना होगा, मैं सभी कुछ आपको आखिरी तक बताऊंगा। तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना और लाइक करना है। मैं आपको बता दूंगा कि किसी विशेष क्षेत्र में यदि अफीम की पैदावार होती है तो ऐसा क्या है उस ज़मीन में और उसे हम अपने ज़मीन में कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो सभी कुछ जानने के लिए हमारे चैनल पे बने रहिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।